Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट smart campaigns. आप सीखोगे कि कैसे आप smart campaigns बना सकते हो। तो इससे पहले कि हम smart campaigns बनाना सीखें, सबसे पहले आप ये जानो कि क्या स्मार्ट कैंपेन सबसे अच्छे google ads हैं जो आपको रन करना चाहिए। Answer is no. Smart campaigns जो हैं वो उन लोगों के लिए है जो बेसिकली google ads पे ज्यादा मेहनत नहीं करना चाहते, राइट, जो ज्यादा google ads को मैनेज नहीं करना चाहते, जो google ads के बाकी फीचर्स हैं उनको यूज नहीं करना चाहते, राइट। तो जो मिनिमल फीचर चाहते हैं, मिनिमल टाइम इन्वेस्ट करना चाहते हैं, for them we have smart campaigns. Smart campaigns को आप अपना गो टू कैंपेन मत बनाइए। आप नॉर्मल जो सर्च ads है, बाकी ads है वो रन करिए। smart campaigns को आप यूज मत करिए। आई मीन आप इसको प्राइमरी कैंपेन ना बनाइए, अपना प्राइमरी सोर्स ऑफ लीड्स ना बनाइए, प्राइमरी सोर्स ऑफ कन्वर्जन ना बनाइए। This is not good for that, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सीखना कि कैसे आप smart campaigns बना सकते हैं। तो अगेन सिंपल जैसे आप करते आए हो, प्लस न्यू कैंपेन, देन आपको ये करना है create a campaign without a goal, then you need to select smart. You see this smart thing, just click smart. Then यहां पे आपको इन तीनों में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना जरूरी है। अगर आप सेलेक्ट नहीं करेंगे तो आप आगे मूव नहीं कर पाएंगे। देखिए, तो आपको सेलेक्ट करना है, क्या चाहते हो आप। आप ज्यादा से ज्यादा कॉल्स चाहते हो अपने बिजनेस के लिए कि ज्यादा से ज्यादा लोग आपको कॉल करें, या फिर आप चाहते हो ज्यादा से ज्यादा लोग आपके स्टोर को विजिट करें, आपके फिजिकल स्टोर को विजिट करें, या तीसरा आप चाहते हो एक्शन ऑन योर वेबसाइट, कि लोग आपकी वेबसाइट को विजिट करें और वहां कुछ करें, राइट। तो आपको क्या चाहिए? तो से मेरे को चाहिए कॉल्स टू योर बिजनेस। मैं चाहता हूं कि ज्यादा से ज्यादा लोग मेरे बिजनेस को कॉल करें, तो मैंने सेलेक्ट किया calls to your business, then मैंने किया कंटिन्यू। देखिए सिंपल, गूगल आपसे पूछ रहा है कि भैया ठीक है, यहाँ पे मैंने एक ऑलरेडी बिजनेस डाला हुआ है एबीसी, है ना। इनकेस आपके पास ये नहीं है तो आपके पास एक ऑप्शन है न्यू बिजनेस का, कि भैया अपने बिजनेस की डिटेल्स दो। तो मैं करता हूं न्यू बिजनेस, इस बिजनेस का नाम दे देता हूं से दीपक कोचिंग एकेडमी, ठीक है। देन बिजनेस की वेबसाइट, तो यहां पे मैं डाल देता हूं अपनी वेबसाइट और मैं कर देता हूं इसको नेक्स्ट। बहुत ही ज्यादा सिंपल, राइट। देन पूछ रहा है आपको कि आपके कस्टमर कहाँ हैं, है ना। तो सपोज करो मैं पूरे इंडिया में target करना चाहता हूं तो मैं पूरे इंडिया में कर दूंगा, या फिर सपोज करो मैं बस दिल्ली करना चाहता हूं तो मैं बस दिल्ली को target कर दूंगा, या फिर सपोज करो मैं अपने बिजनेस के अराउंड एक स्पेसिफिक रेडियस target करना चाहता हूं, तो मैंने पहला ऑप्शन लिया और देन मैं यहाँ पे अपना एड्रेस डालता हूं। तो जैसे ये रहा जनता एक्सरे क्लिनिक है ना, तो ये मैंने एड्रेस लिया। देन ये रेडियस लिया मैंने से 10 किलोमीटर का कि भैया इसके अराउंड 10 किलोमीटर के रेडियस को मैं target करना चाहता हूँ। आप जो भी आपके बिजनेस का एड्रेस है वो यहाँ पे डाल सकते हो, है ना, वो आपको दिख जाएगा। यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। अगर आपका एड्रेस यहाँ पे नहीं आ रहा तो आप क्या काम करोगे, आप एक काम करोगे कि आप अपने बिजनेस को गूगल माई बिजनेस पे रजिस्टर करोगे, फिर आपका एड्रेस यहाँ पे आ जाएगा, है ना। तो मैंने ये किया और देन मैंने किया नेक्स्ट। अब देन गूगल पूछ रहा है कि भैया आपके बिजनेस की कैटेगरी क्या है, क्या करते हो आप, है ना। तो से मेरा तो कोचिंग एकेडमी था, तो मैं यहाँ पे जा सिंपल गया और मैंने किया यहाँ पे सर्च कोचिंग, या मैंने लिया यहाँ पे कोचिंग सेंटर, ठीक है। अब ये पूछ रहे हैं क्या स्पेसिफिक कोचिंग देते हो आप, मतलब क्या स्पेसिफिक और बताने के लिए कह रहा है। देखो बड़े सारे यहाँ पे ऑप्शंस भी दे रहा है। तो से मैं गेट यहाँ पे देखो ऑनलाइन कोर्सेज, एमबीए एग्जाम है, सीबीएसई क्या है, तो सपोज है मेरा है क्लास ट्वेल्थ मैथ्स, है ना, तो मैंने क्लास ट्वेल्व मैथ्स लिया और इसको मैंने कर दिया ऐड, ठीक है। सपोज मैं और ऐड करना चाहता हूँ तो क्लास ट्वेल्व केमिस्ट्री, ठीक है, ये लिया मैंने और ऐड कर दिया। और जितने हैं आपके पास आप ऐड कर सकते हो। देन आप करोगे यहाँ पे नेक्स्ट। देन देखो सिंपल अब आपको ऐड लिखनी है। गूगल ने देखो आपका काम आसान कर दिया, ऐड भी खुद ही लिख दी। देखो Deepak coaching academy, headline two, headline three, description और डिस्क्रिप्शन टू, खुद ही हेड लिख दी गूगल, आपको कुछ करना ही नहीं। आप चाहो तो इसको चेंज कर सकते हो, नहीं तो सिंपल क्या कर दोगे नेक्स्ट, ठीक है। अब आपको यहाँ पे लिखना है अपना फोन नंबर, है ना, आपने फोन नंबर लिखा और आप यहाँ पे करोगे सिंपल नेक्स्ट, और देन आप लिखोगे यहाँ पे बजट। यहाँ पे ये तो गूगल जो ऑप्शन दे रहा है आप ये चूज कर सकते हो, या आप यहाँ पे अपना बजट लिख सकते हो। तो से मैं कर देता हूँ पाँच सौ रुपए पर डे सेट कर देते हैं और इसको कर देते हैं नेक्स्ट। देखो ये सारा चीजें आ गई, बहुत ही ज्यादा सिंपल, और सिंपल कर दो नेक्स्ट, बन गई कैंपेन। बताओ राइट। बट क्या ये कैंपेन रिकमेंडेड है आपके लिए? नहीं, smart campaigns are not recommended for you, ठीक है। अब थोड़ा सा वापस जाते हैं और वापस प्लस पे जाता हूँ, वापस जाता हूँ new campaign, create a campaign, वापस जाता हूँ स्मार्ट पे, और इस बार करते हैं visit to your store front. तो लिया मैंने visit to your store front, continue, again same चीज, कौन सा बिजनेस है, तो से मैंने ये रहा मेरा business Deepak coaching academy. Then वो अगेन एरिया पूछ रहा है, तो मैं वापस अपना एरिया लेता हूँ और यहाँ पे से मैं इस बार लेता हूँ सेवन किलोमीटर का रेडियस और मैं करता हूँ इसको नेक्स्ट। देन अगेन वो पूछ रहा है क्या है, तो सिंपल मैं फिर से ले लेता हूँ कोचिंग सेंटर और यहाँ पे मैं और डाल देता हूँ वही क्लास ट्वेल्व से बस इस बार फिजिक्स ही डालता हूँ, राइट, आप और डाल सकते हो। देन आप करोगे सिंपल नेक्स्ट, देखो ऐड अगेन खुद लिख के आगे चाहो तो चेंज कर सकते हो। देन आप करोगे सिंपल अगेन नेक्स्ट, देन आपसे पूछ रहा है अगेन फोन नंबर, है ना, तो आप अपना यहाँ पे फोन नंबर डाल सकते हो और सिंपल कर दोगे आप नेक्स्ट। देन बजट, तो से इस बार मैं 477 ही ले लेता हूँ, नहीं तो मैं यहाँ से अपना बजट एंटर कर सकता था, और यहाँ पे इसको मैं कर दूंगा नेक्स्ट, डन, राइट। तो इतना सिंपल है ये कैंपेन बनाना, राइट। ये ऑलरेडी कैंपेन बना हुआ है तो इसका नाम चेंज कर देते हैं और इसको कर देते हैं नेक्स्ट। तो जैसे मैंने ये बनाए वैसे ही दो ऐड बनाई मैंने, वैसे ही आप तीसरा ऑप्शन जो था वेबसाइट विजिट उसका भी सेम बना सकते हो, कुछ डिफरेंस नहीं, ठीक है जी। तो बहुत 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 ज्यादा सिंपल है ये कैंपेन बनाना। Again not recommended, I not recommend कि आप ये अपने बिजनेस के लिए smart campaigns पर रिलाई करो। आप नॉर्मल जो सर्च ads वगैरह सीखी आपने, मेक श्योर कि आप उस पर ही फोकस कर रहे हो, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.